वतन की सर वुलंदी में हमारा नाम हो शामिल गुजरते रहना है हमको सदा ऐसे मुकामों से जैन गाईज कैसे हैं आप लोग इस कुरोना समय में आश्या करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे मैं लग्की आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पर फिर से स्वागत करती हूँ दोस्तों आज की वीडियो बिहार पुलिस से रिलेटेड है बहुत सारे लोग पूश रहे थे कि बिहार पुलिस का डियो कब होता है बिहार पुलिस की फर्स्ट सेलरी कितनी होती है बिहार पुलिस में कितने दिनों का ट्रेनिंग दिया जाता है ट्रेनिंग की दोरान कितने दिनों का छुट्टी मिलता है और जो डिस्टिक हम लोगों को अलाउट किया गया है क्या वहीं पर ट्रेनिंग दी जाएगी तो दोस्तो इन तमाम सवालों का जवाब इस वीडियो में है अब वीडियो को अन तक देखे दोस्तो जैसा कि हम लोग जानते हैं बिहार पुलिस के ज्वाइनिंग करने का डेट 26 अप्रेल से 25 मही तक दिया गया था बहुत सारे जगों पर ज्वाइनिंग हो भी गया मगर बहुत सारे सेंटर पर रॉल नंबर की एकोडिंग कैंडिडेट को बुलाया गया था बहुत सारे जगों पर अभी भी बाकी है ज्वाइनिंग की प्रक्रिया तो दोस्तो कुरुना संक्रमन को देखते फिर लॉकडाउन लगाया गया था और अभी वे 15 महीं तक लॉकडाउन है इसके वज़से ज्वाइनिंग की प्रक्रिया को पोस्टपोन कर दी गई है तो दोस्तो जैसे ही लॉकडाउन खतम होता है तो ज्वाइनिंग की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाएगा और अगर लॉक्डाउन का डेट आगे बढ़ा तो ज्वाइनिंग प्रक्रिया में लेट हो सकता है बहुत सारे कैंडिडेट जो अपना योगदान दे शुके हैं जो अपने अपने सेंटर पे भी चले गए उन लोगों का अभी तक मेडिकल नहीं हुआ है बहुत सारे जगों पे मेडिकल नहीं हुआ है रेरली कहीं कहीं मेडिकल हुआ है और जिन लोगों का मेडिकल नहीं उस्षित किया जाएगा, कि उनको जोइन करने के लिए कब जाना है, जोइणिंग के बाद, बहुत सारे जगों पे, बहुत सारे सेंटर पे गर्ट पे बहुते कब बहुतार आद év不錯 के उनिक बहुताि बि classification कभी पर दर्ट यह सबुते है ए फिमल कैंडिडेट को रूम लेकी रहना परेगा तो दोस्तो जो टेस्टिक आप लोगों को अलोट किया गया है जो टेस्टिक कैंडिडेट को अलोट किया गया है तो वहाँ पे ट्रेनिंग नहीं होने वाली है जी हाँ वहाँ पे ट्रेनिंग नहीं होगी ट्रेनिंग के लिए अलग से कैम्प बनाया गया है जहां पर ट्रेनिंग दी जाएगी मगर हाँ दो महिने तक लगभग फटीग चलेगा वहाँ पर आप लोगों को खुद समझा देंगे कि फटीग में क्या क्या करना होता है और जब फटीग समाप्त हो जाता है उसके बाद आप लोगों को ट्रेनिंग सेंटर पर भेज दिया जाएगा और दोस्तों बहुत बड़ा सवाल यह है कि ट्रेनिंग के दोरान कितने दिनों के छुटी मिलती है तो मैं आप लोगों से बता दूं कि ट्रेनिंग के दोरान मात्र 10 दिनों के छुटी मिलती है इसी में आपको जो करना होता है आप कर सकते हैं आपको ट्रेनिंग के दोरान 10 तिनों के छुट्टी दी जाएगी और दोस्तों ट्रेनिंग कितने दिनों की होती है तो ट्रेनिंग 273 दिनों की होती है जिसमें से 58 दिन फटीख चलता है 58 से 60 दिन तक फटीग चलता है और 215 दिन लगवग परे ड्रिल चलता है और अगर इससे अधिक समय लगता है तो उसमें आपको अनुशाशन और पब्लिक को कैसे फेस करना है अपने सीनियर से कैसे फेस करना है उनसे कैसे बिहेव करना है ये सब बाते आपको वहां सिखाया ज सकता है इस तोरह आप लोगों को डूटि में भी लगवाया जाएगा आप दूटि में इस तौरह आपको पांट करते हैं डियो की डियो क्या होते है डियो का मतलब होता है डिसे कारडर मतलब जि़ला imbalance जिला के द्वार डिया गया आदेश किस जब तक डियो नी मिल तना त सकते हैं और जिस दिन डिए-ओ हो जाता है उसके बाद से आपकी सेलरी शुरू हो जाती है डोस्तो डिएओ का मतलब एक कंडिडेट के डिएओ से नहीं होता है जो डिस्ति कंडिडेट को अलॉट किया गया है वहाँ पर जितने सारे कंडिडेट पर सब्टोज कर건 276 candidate है तो जैसे कि आप 26 को जोईन कर लिए और कोई 10 को जोईन करने वाला है तो ऐसा नहीं है कि आपका D.O. पहले हो जाएगा और उनका D.O. बाद में होगा तो दोस्तो सारे candidate का D.O. एक बार ही होता है और एक बार में ही सबको जिला आदेश प्राप्त हो जाता है ऐसा नहीं है कि जो लोग पहले जाते हैं तो उनको पहले हो जाता है जो बाद में जाते हैं उनको बाद में D.O. मिलता है ऐसा नहीं है सबको एक साथ जिला आदेश मिलता है जब सारे candidate ज्वाइन कर जाते हैं उसके बाद S.P. सहब द्वरा डीयो दिया जाता है, उसके बाद आपके सेलरी आने सुरू हो जाएंगे, अब बात करते हैं सेलरी की, तो दोस्तो जितने भी candy rate है उन सबको 1st सेलरी 26,000 प्लस मिलेगी, जी हाँ दोस्तो उन सबकी सेलरी 26,000 प्लस मिलेगी, और कई जगों पे 30, सजार से स्टार्ट होगी सेलरी दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि सेलरी population area के हिसाब से मिलता है और महंगाई के हिसाब से भी मिलता है जैसे कि पटना का सेलरी सबसे ज़्यादा होगा क्योंकि वहां में population भी बहुत है population और area को देखते हुए सेलरी बिसाइड किया जाता है पटना मुझफरपूर और भागलपूर इन सब जैसे जगों पे उहां का सेलरी कुछ ज्यादा ही रहता है दोस्तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि फर्स सेलरी अकितने दिन में मिलती है तो दोस्तो डीयों होने के बाद लबख पांच मैने के बाद से सेलरी मिलती है क्योंकि कुछ विभागी एक आगज होते हैं उसको बनवाने में टाइम लग जाते हैं पांस से छे महिने उसके बाद आपके सेलरी आने सुरू होगे दोस्तो जब तक सेलरी नहीं मिल जाती तब तक आप लोगों को अपने पॉकेट से पैसे खर्च करने होगे और जिस दिन से सेलरी आने सुरू होगी तो पिछला जितना भी होगा वो सारे एड़ करके आपको सेलरी मिल जाएगी दोस्तो मैं आश्य करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी हो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करें ज्यादा ज्यादा और मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे जैहिंद दोस्तो आप लोगों के मन में जो भी सवाल हो वो कमेंट वक्स में कमेंट करें मैं उन सभी सवालों के जवाब दूँगी जय हिंद